नमस्कार दोस्तों सिलीकॉन बैंक USA का बैंक है जो वो डूब गया है पानी में नहीं उसी को हम डिसकस करेंगे ये बैंक कैसे डूबा ठीक है और क्या-क्या इफेक्ट है इसका हम लोग भी पैसा डिपॉजिट करवाते हैं बैंक में कैसे काम करता है बैंक और कैसे ये क्रैसिस में आ गया ठीक है जो अभि USA का बैंक बुजारा क्रैसिस में आ गया है डूब गया है अभ सोचते हैं कि क्या ये ऐसा फस्ट टाइम हुआ USA में नहीं 2008 में 2008 में एक बैंक और था वॉशिंटन mutual ठीक है उसमें भी financial crisis आई थी वो बैंक भी डूब गया था उसके कारण क्या हुआ था उसका impact all over world में बढ़ा था ठीक है global recession आगी थी ठीक है पहले तो ऐसे बोलते थे कि अगर USA को छींक आ जाए तो जुकाम साभी country को होता है लेकिन 2023 में ये condition नहीं apply होती impact पढ़ते हैं पूरे नहीं पढ़ते है impact ठीक है तो जो अभी Silicon Valley bank है उसमें crisis आया है पहले हम देखते हैं ये bank क्या है कौन सा bank है ये commercial bank है कब बना था ये 1983 में ठीक है इसका headquarter California में है और ये USA का 16th largest bank है ठीक है अब इसका थोड़ा background हम देखें तो 1983 में ये बना और इसने first of all bank का क्या काम होता है हम लोग भी bankों में पैसे जमा करवाते हैं हना जैसे हम लोग भी bankों में अपनी पैसे submit जमा करवाते हैं ठीक है deposit करवाते हैं और bank भी आगे इसको क्या करता है investment करता है जैसे वो loan दे देता है किसी को stock market में लगा देता है या फिर government bond में लगा देता है हना वो भी आगे क्या करता है अपना business चलाता है और 1990 में देखा जाए जो यह Silicon Valley Bank था इसने half share अपने मलब जो half इसका reserve था वो किसमे लगा दिया real estate में ठीक है real estate में invest कर दिया अब यहां पर इसकी problem यह है कि एक उसके बाद एक concept आता है diverse portfolio इसका यह मतलब है कि जो अपनी saving है portfolio होता है कि जो हमारी saving है जैसे हमने कहीं कहीं से इकठा किया पैसा उसको हमने diverse तरीके से लगाना है अब जैसे कुछ पैसा हम suppose हमारे पास thousand रुपे हैं इसको कुछ हमने gold में लगा दिया कुछ share market में लगा दिया कुछ हम FD में लगा दे ठीक है अब यह नहीं है कि हम 50% अपना 500 अपना सिर्फ gold में लगा दे इससे क्या होता है डूबने का ज़्यादा चांस होते हैं तो इसने क्या किया इस bank ने 1990 में अपना half जो पैसा था half reserve था वो real state में लगा दिया फिर 2015 में इसकी अच्छी grow होने लगा यह bank जो अच्छा grow होने लगा और जितने वी start-up थे start-up service थी वो सारे 65% इसी में क्या करने लगे अपने deposit करवाने लगे ठीक है और 2022 आते आते यह एक 16th largest bank बन गया सबसे ज़्यादा इसको benefit होता है lockdown करोना अब losses के क्या कारण है कैसे डूबा यह सबसे ज़्यादा इसको benefit कब हुआ lockdown करोना क्यों सब कुछ बन था क्या चल रहा था software company चल रही थी अब software company से क्या मतलब है जैसे की online service होगी हाना phone से technology से वो काम ज़्यादा चल रहे थे ठीक है वो fast grow कर रहे थे और इसका जो 65% ही है किसको service दे रहा था start-up को तो उन्होंने अपना सारा पैसा कहा deposit करवा दिया silicon valley bank में ठीक है तो इससे क्या हुआ इससे इस bank में पहले इसके 62 billion 2020 में इतना इसका reserve था इतना deposit था और फिर 2021 में 100% increase हो गया कितना हो गया 1,2,4 billion किसके कारण करोना के कारण ये अब कहां जा रहा है ये अब losses के नजदीक जा रहा है वो हम देखते हैं कि कैसे जा रहा है ठीक है अब जैसे आपके पास ही ज़्यादा पैसा आ जाए आप क्या क अब बैंक क्या करती है हम लोग पैसा जमा करवाते हैं बैंक में बैंक आगे अपना business चलाने के लिए पैसा investment करता रहता है तो इसने पैसा कहां invest किया bond में ठीक है जैसे government bond ले ली corporate bond ले ली अब ये bond क्या होता है bond एक ऐसी term होती है एक ऐसी चीज होती है जब government को या company को पैस क्या होता है जो USA की government है उसने interest rate increase कर दिये क्या किये उसने interest rate increase कर दिये क्यूंकि ये क्यूंकि inflation को control करने के लिए समझ आ रही है न कैसे game चल रही है इसकी कैसे reserve बढ़ा इसका करोना के कारण क्यूं बढ़ा क्यूंकि जो start-up थे software service थी उन्होंने सारा पैसा इसमें deposit करवा दी और 100% ये increase हो गया अब बैंकों ने भी अपना पैसा आगे क्या करना है इन्वेस्ट करना है तो इसने अपना bond में इन्वेस्ट कर दिया और वहां पे government क्या कर देती है interest rate high कर देती है oh my god ठीक है that point this point is causes of loss ठीक है यही point है इसके डूबने का अब देखो कैसे डूबता है ये bank आपने economic में ये relation पढ़ा होगा कि जो bond होती है और जो interest होता है इसका inversory relation होता है अगर interest बढ़ेगा तो bond का value होती है वो क्या होती है डाउन हो जाती है ठीक है तो इससे क्या हुई जो इसने bond में पैसा invest किया bond खरीदी उसकी value कम होने लगी कम हो गई हाना फिर ये था जो Silicon Valley bank का worst case यहां पे क्या होता है जब government ने interest rate increase किया तो bond कम होने लगी और जो startup जिन लोगों ने startup बालों ने पैसा रखा हुआ था वो customer थे वो गे निकालने वो पैसा निकालने लगे ठीक है तो bank क्या करने लगी बैंक अपने bank ने क्या किया बैंक ने अपनी bond ठीक है bond बेची लेकिन 1.8 billion के loss पे ठीक है क्योंकि आप बैंकों ने भी तो पैसा देना जिस customer से लिया हुआ है अब उनकों क्या पता था कि interest rate high हो जाएगा तो इसी कारण क्या होते हैं ये जो चीज है जब उन्होंने देखा कि इन्होंने bond इतनी loss में बेची बेची तो जो moody है है एक moody organization है वो rating देता है उसने rating down कर दी इस bank की इसने क्या कि is bank की rating down इसके share down हो गे ठीक है इसके share क्या होगे down होगे और bank run करने लगा इसका क्या कंसेप्ट है ये बैंक रन क्या कंसेप्ट है बैंक रन का मतलब कि जाद से जादा लोग क्या करने लगे जब नियूस में आने लगे कि हाँ वहाँ पे इस बैंक में ऐसा हो रहा है इसके शेयर कम लोडाउन हो रहे है इसमें पैसा नहीं है इतने गाटे में जा रहा ना वहां पर कि हमारा पैसा दो हम निकालेंगे वहां से अब इसका लॉज का यह कारण नहीं कि इसने फ्रॉड किया है यह स्कैम किया है यह नहीं है बस इसका यह है कि जो इसकी अंदर आड्मिस्ट्रेशन है उन्होंने एक बैड डिसीजन ले लिया है जब पैसा आया इनके पास तो इन्होंने गोवर्मेंट सिक्यूरिटी में गोवर्मेंट बॉर्मेंट में इन्वेस्ट कर दिया हना उसके बाद क्या होता है अब यह होता है कि अब बैंक में कुछ लिमट होती है वो गोवर्मेंट लॉज से मिला कुछ गोवर्मेंट के लॉज आते हैं इंडिया बाद जो department of financial protection and innovation है ठीक है उसने क्या किया उसने बोला कि अच्छा इनके पाद जितना पैसा बचा हुआ है उससे हम क्या करते हैं एक new bank बना देते हैं ठीक है new bank बना देते हैं और इस bank को हम क्या करेंगे merge कर देंगे किसी और bank के साथ जैसे इंडिया में भी 2021 में हुआ था इं positive down चलने लगा उसको small finance bank के साथ unite कर दिया ठीक है तो फिर ये authority जो है USA की ये decision लेती है कि जितना reserve बचा है उससे हम new bank बना देंगे और इसको merge कर देंगे ठीक है तो अब इसके कारएं इंडिया पे क्या effect पड़ता है या बाकी जगा देखा जाए तो जिन लोगों ने इसके share खरीदे होंगे ठीक है start-up start किया होगा ठीक है उसके negative side जा रहे हैं ये सारी चीजें ठीक है ये था Silicon Valley bank crisis कैसे crisis हाया इसमे crisis का ये था कि पहले high rate में गया 100% reserve होगे government bond में लगा दी इसने फिर government ने interest rate increase किया तो bond गिनने लगे हना bond गिनने लगे जब तो ये गाटे में जाने ल लगे उसको कि तो लोग ज्यादा जो customer थे वह ज्यादा से ज्यादा अपना पैसा लेने जान लगे तो इससे क्या हो गया bank collapse हो गया